PCC चीफ जीतू पत्वारी ने MP News के एडिक्टर इंचीफ डॉक्टर महिनर सिंग से एक्स्क्लूजिव चर्चा करते हुए अपने नौ महिने का कारेकाल का हिसाब भी बताया साथी बुधनी और विजय पूरत चुनाव को लेकर कहा कि परडाम आप प्रत्याश्वित आकल्पनिय होगा वही कॉंग्रेस ने नाराज नेताओं को लेकर भी अपनी बेबा की दिखाई देखिए ये खास रेपार्ट मध्यप्रदेश की राजिनीती के एक ऐसे खिलाडी नेता जो कि खिलाडी अंदाज में ही जनता की सेवा करते हैं फिलहाल कॉंग्रेस पार्टी के प्रदेश अद्यक्ष के दाईतों को सम्हाल रहे हैं पूरी की पूरी कॉंग्रेस पार्टी को बिख्री हुई पार्टी को एक रूपता और एक लए मिलाने के लिए दिन रात महनत कर रहे हैं जीतू पटवारी इस रहा में कई कांटे कई अवरोध भी आ रहे हैं कितनी मुश्किलाद आती हैं और कहां तक पहुंच पाएं बात यह है कि अवरोध हमेशा सफलता वेक्ति को संगठन को स्टेंथन देती है अभी चुकि लगातार दो तीन चुनाओ कांग्रेस पार्टी हरी है तो पार्टी के वरकर्स में ये भावना बनानी कि ये विचार धारा की लड़ाई है जिंदिगी में हार और जीच चलती रहती है और चुनाओ में दो सीट पे थी भारती जिंता पार्टी आ सकता में तो ये एक होती हुई प्रोसेस है पर विचार धारा के साथ हम मिलके काम करेंगे अनुशासन से करेंगे कांग्रेस के आइडिलूजी को मानेंगे गाओं गरीब और किसान की बात करेंगे जो राजनितिक रूप में जिसको नीड है उसकी लड़ाई लड़ेंगे तो परिवर्तन जरूर होता है और मैं मानता हूँ कि जो विचले 9 महिने में परिवर्तन है विजयपूर का जो चुना होगा उसका परिणाम बहुत पाजिटिव सकारात में कांग्रेस के पक्ष में होगा और जो बुधनी के भी परिणाम होंगे वो आश्चरी चकित करेंगे प्रदेश को और जो हमारा अमरवाडा का चुनाओ उप चुनाओ निकला वो भी हम पहले 20,000 से आ रहे थे फिर आखरी 3000 टेबल पर हा रहे हम तो परिवर्तन होता है पर प्रियास के आउशकता है और मेर हमारा सब मैं क्या हूं क्या लगता है इस मेहने में नौु रंग आपने देखे हैं और हमने देखा है कि जब एक कौंगरेस का ध्यक्ष बनता है तो बड़े अनुभवी राजनितां के बीच ताल्मय और तालमेल और समन्वय की सियासत भी करना पढ़ती है वो करने में कितना successful हुए हैं? और इन 9 महनों में कौन से 9 रंग आपने Congress Party को दी है? आपने बात यह है कि बिलकुल सही है कि जनता में पार्टी के वरकर संदेश देते हैं जाके और पार्टी के पक्ष में पबलिक को करते हैं तो एक अद्देख्ष होने के जुम्मेवारी होने के नाते मेरा दायत है कि मुझे सबसे पहले मेरी पार्टी के कारिकरताओं का नेताओं का मन जीतना पड़ेगा और उनके सबके साथ मिलकर अपनी पार्टी के स्टेंथन के प्रोग्राम को मुर्त रूप देना पड़ेगा तो उस पर लगातार प्रयास जारी है और मैं समझता हूं कि समन वे और सक्रीता से हम सम्मिलके काम करते हैं стр वर में बारबार पहले भी कहता थाकि हम सामुई नेतरत के साथ हम आगे बढ़ रहा है और आज भी मेरी मेरी थाट प्रोसेस क्लियर है कि हमारा नेतरत सामुई के जुम्मेवारी मेरे पास है और हम सब मिलकर मैं मानता हूँ डेड़ साल के अंदर कार्टी जैसी चाहते हैं अध्यप्रदेश की जनता वेसी मिलेगी औ और हमने एजिटेशन के जितने भी प्रोग्राम आये या हमने किये हमने जनता की लड़ाई लड़ना बननी की और बहुत ताकस से लड़ी जिलावार ब्लाक वार तो पार्टी अपना काम कर रही है पर जरूर है कि शहरी छेत्र में साथ सीटे ऐसी है जहां हम बहुत बुरी यह सब पार्टी का काम चल रहा है इतनी हार के बाद यह होसला आपको कहां से मिलता है यह मोटिवेशन कहां से मिलता है क्योंकि हम देखते हैं लोकसभा चुनाव में भी लगातार सूपड़ा साफ कॉंग्रेस पार्टी का रहा लोकसभा में करारी हार उसके बाद उप चु तो मैं उस सुत्र से जीता हूं कि आज को जीए और कल के लिए सो प्रतिशत दें मैं मानता हूं परिवर्तन होगा भारती जनता पार्टी से लोग ठक गए दस साल में नरेंद्र मोदी जी ने देश को जिस तरीके के नए भारत की परिकल्पना दी थी जब वो कहते हैं सब का सा तो लोगों ने उनको पसंद किया था आज कहते हैं बटोगे तो कटोगे इसका मतलब यह है कि नरेंद्र मोदी खुद चेंज हुए है पहले मूर्ग बना रहे थे और आज उनके असलियत आई है तो यह देश तो सबका है ना आप आप दस साल में आपने क्या किया यह देश और हम तो हमारे दो सुट बूट की जो रहुल जी ने अंदेशा किया था वेसा है तो लोग महंगाई से जूंच रहे हैं लोग करप्शन से जूंच रहे हैं लोग हर तरह की किसान यातनाय सेरा है उनकी फस्तनों के आए बढ़ गई इनका लागत बढ़ गई आई नहीं की कहानी और बुधनी की कहानी हम जब देखते हैं कांग्रेस पार्टी की जीतोर जब महनत हुई हमने देखा आपने डेरा डाल दिया विजयपूर आप लगातार आठाट दिन तक नहीं रहें गाउं में ही सो गया लोगों के घरों पे खाना खाया एक तरह से लगा कि बुधनी में भी अपनाया और लगातार शिवराज सिंग चोहान जोकी केंदर के क्रिशी मंत्री हैं उनको घेरने में आप लगातार डटे रहें क्या उमीदें हैं बुधनी की जनता और विजयपूर की जनता कॉंग्रेस को विजय दिला रही है यह सच है कि करीब 35 साल से राम तो वहाँ भी पार्टी का वरकर बहुर डिमोरलाइस था पर हमने पिछले 4-5 महने से तयारी चालू की थी दोनों जगे और पार्टी खड़ी मिली नए लोग आये इससे एक सीख मिली सबक मिला कि कि किसी के आने जाने से पार्टी के विचार पे और वरकर के संबल पे असर पड़ता है जो जाते हैं लोग वो एक दिन की खबर होती है पर जो उसके बाद जो परिस्तितियां बनती है उसका जाने वालों के लिए उत्तर होगा विजयपूर का चुनाव जाने वालों के लिए उत्तर होगा बुधनी का चुनाव मैं मानता हूं कि यह कोई मेरे प्रया क्या होगा मुझे नहीं पता पर एक लाग छे हजार और एक लाग तीस हजार से परिणाम कहा होगा इसको देखना पड़ेगा मैं मानता हूं आश्चेरी चकित रहेगा प्रदेश और विजयपूर में हम सो प्रतिशत जीतेंगे प्रिशासनी का हडधर्मिता अध्भुत थी कल्पनी थी मतलब केसे लूटा जाता है चुनाओ वो कोई कसर नहीं छोड़ी और लूटवा कौन रहा था मोहन यादो प्रदेश का मुख्यमंत्री उनने भाशन किया और यह कहा कि जाए जो करना पड़े समनी पटलूंगा चुनाओ जीतो मेरी जुम्मेवारी किसी को लगा दिया उसमें फिर कलेक्टर एसपी दली तो पर गोलिया चल रही वह सपोर्ट कर रहे हैं डाकू घुजगे चुनाओ में हत्यार लेके वह करें कोई डाकू नहीं आए उसके वीडियो बने गावालों ने डाकू पकड़ लिए पुलिस के सुपरत की फिर भी चुनाओ आयोग भी नहीं मानेगा प्रशासन भी नहीं मानेगा और एक तरह से अराजकता है जो लोकतंत्र को की पवित्रता है उसकी एक भी एक भी कड़ी अब बीजेपी रोखना नहीं चाहती सब आप पवित्र काम करना चाहती है वेकिन आपको भी सीमा में रोक लिया गया था मेरे सोभाव में एक केस इसा नहीं बताओगे कोई चूक में ने कर ली और मैं अपनी बात पर अड़ा रहा नहीं मैं जस्टिफिकेशन नहीं देता हूं मैं हमेशा कोई गलती चूक कोई टंक आफ सिलिप हो गया हो तो मैं सुधार करता हूं माफी मांगता हूं और आगे से से गलती नहीं का प्रेश करमोगरेस में ना राज फू पायोजी हैं इनका क्या कर हैं बहुत सारे निता नारास हो जाते हैं कभि अजे सिंह बयान देते हैं आपी की पार्टी के जो बड़े नेता हैं वह आपकी मुश्कीलें बढ़ाते हैं तो क्यों इतनी वरे वह आती है सब की बात आती है तो मुझे सुनना है उसकी रिस्पेक्ट करना उसको सुधार करना अगर कोई अजे सिंग जी का छोटा मोटा राजनिती केरियर तो है नहीं उनके पिता जी ने इस प्रदेश के सत्ता कई आज सबसे अच्छा मुख्यमंत्री देश का कोई माना जाता है तो अर्जुन सिंग जी माने जाते हैं तो मैं मानता हूं कि उनके साथ उनका पुत्र है उनकी तेस साल के उनकी राजनिती है अगर उनने कोई बात कही है तो मुझे उसकी रिस्पेक्ट करके उसको सुधार करना चाहिए उनसे बात करना चाहिए और मैंने की होगी जहां तक हमा यह सवाल क्यों नहीं पूछते हो कि साथ बार से केलास व्यजवर की केविनेट में नहीं गय तो बीजेपी में नहीं है एक मंत्री ने कहा खड़े हो के पूर्वग्रह मंत्री ने मेरे टेन प्लेट फोन टेप हो रहे यह बीजेपी में है एक अब मंत्री ट्रकों को पकड़ने चला गया रेत करी कि मुझे धिस्था नहीं मिल रहा सिर्फ बीजेपी के यह निया घर कड़ बीजेपी के कितने मंत्री कितने समय पे अलग-अलग बयान देते हैं आप लोग उनको क्यों निभी खरते हैं और राइबात फिर भी कोई बात नहीं हम पे ध्यान देते हैं इसकावा श्रेकी पीछे की बाते हैं आपने आज ला जी नी नी मैं आप से खुलम खुला बाते हैं अभी भूपेन सिंग जी ने कितना बड़े बयान दिये तो मेरा बस इतना निवेदन है कि जहां तक अजे सिंग जी का और वरिष्ट नेताओं का सवाल है मैं लगातार समवाद मेरेता हूं और मेरे लिए मैं आपकी माध्यम से संद कोई लाइक डिसलाइक नी अगर मैं लाइक डिसलाइक रखूंगा तो मैं समझता हूं में नियाई नहीं कर पाऊंगा तो मेरे परिवार के हैं और मेरी दाइत वह है कि मैं वह वेभौक आंग्रेस का जो था और उसका हक है वो लोटे इसके लिए मुझे अपना खून का करती जनता पार्टी की कितनी मुश्किले आती हैं और यहां पर कोई आप कमबैक के लिए कुछ पॉलिसी बना रहे हैं को रणीती तयार कर रहा है ऐसा है महन जी कि मैं उन लोगों में से नहीं हूं कि अपनी कमजूरियों को छुपाऊं और बहाने भी नहीं बनाऊंगा बि इन सब बातों को लेके कांग्रेस पार्टी गंबीर है हमने एक अभी थोड़े दिन पहले व्यूरशना बनाई है उस पे भी चुकि यह इलेक्शन थे तो अपेली मीटिंग दो दिन बाद है और के हमारी कमिटी के उसमें सारी चर्चाएं करके हम आखरी मूर्थ रूप दे हर इसतर पर उसके प्रयास होंगे भारती जनता पार्टी बिएसे बड़ी बनी है बिना मेहनत से कुछ नहीं मिलेगा हमारे वरकरों से मेरा अग्रह है कि या तो भारती जनता पार्टी की यातना ऐसा हो या उनका जनता उनके कारण चुकि उनका वर्चस बढ़ता जा रहा प्रशासनिक तो जनता भी यह सोचती है कि जीतते हैं तो उनके खिलाप नहीं आ पाती है तो अपने को मजबूत करेंगे तब जनता हमारे तरफ देखेगी तो मैं मानता हूं कि कांग्रेस मजबूत होने के लिए सब के सयोग्या पर इक्षा है इंदोर जैसे इंदोर तो ही पर इंदोर जैसे जितने भी नगर निगम है शहरी सीटे हैं उसको लेकर कांग्रेस पार्टी महुला कमिटी है और ग्राम पंचायत कांग्रेस कमिटी का गठन कर रही है और उसके साथ ही पार्टी के निचले स्थार पर केडर तयार हो, मजबूती आए, वरकर दोड़ने ल है और मैं मानता हूं आने वाले समय में आपको बहुत अच्छा कांग्रेस पार्टी का वात्तारण और मजबूती दिखेंगे उमीद पर दुनिया काय में एक और सवाल जन्ता की तरफ से आता है कि क्या जीतू पटवारी जी अगला विधानसभा चुनाव दो हजार अथाइस का राओ विधानसभा शेत्रत से ही लड़ेंगे या इलाका बदलने वाले है राओ मेना मेरा परिवार है मैं बार-बार के चुका हूं मैं सो बार ये बात दो आपकी टीवी पर पचास बार दोरा चुका होगा कि ये जीत और हार से इसका रिष्टा नहीं हो सकता है जब से मैं हारा हूं इस बार मैंने कभी जो जीते हमारे जन प्रतिनीदी उनकों क्रिटिसाइज नहीं किया नहीं के लिए बुरी अधिश्च प्रयास के बाद भी जनता ने एकसेप्ट नहीं किया तो ये जनता ने नहीं किया इसका मतलब है जनता जो सोचति है को सोच समझ के सोच से गिष्ट сокल से Winds on in a गजिए ये चुनाओं के लड़ने और चुनाओं के जीतने और चुनाओं के हारने का विशय है लगाए जाते हैं इन दोर से एक आवाज निकली पूरे प्रदेश में उसने आप पर आरोप के कई लाचरे लांचन लगाए मैं बात करों व्यापार उद्योग प्रकोष के अध्यक्ष रहे हैं अजय चौरडिया किस तरह से आपको लगता है कि सियासी दुश्मन है क्या पू बच्पन से उनका हर तरीके का सयोग मुझे मेरी वेक्तिकत जिंदिगी में मुझे मिला है जहां तक प्रशने उनके आरूप प्रत्यारूप का मैं मानता हूं कि उनका अधिकार हो सकता है पर पार्टी ने उसको जिस गंभीरता से लिया है वो आपको देखना पड़ेगा मत काम मिलेगा बहुत काम है पद की बाड जहां तक है पार्टी क्योंकि यह जरूर नहीं बहुत गंभांभीर हैं करना कि नए को करना नय लोगों को सब्सक्राइब दर्षेज़ उनका बिना पस से पार्टी की सेवा लगातार जैसे हमारे इंदूर की वासजन वर्मा कोई पद नहीं है पर लगातार PCC में सक्री रहते हैं ऐसे और भी लोग है इंदूर में अश्विन जोशी जी बड़े भाई है मेरे वो अभी कोई पत में नहीं है पर मैं तो उन से बच् में हमारा च्छोटा भाई अमन इसकी नाराजगी भी अगर है तो मामला अनुशासन का था तो कोई बात ने उससे मेरी बात हुई है और च्छोटा भाई ऐसे कोई लोग परिवार के मेरा दाइत तो है उनको समझाना यही मेरा काम है रहूल गांधी क्या MP कॉंग्रेस की रि इसनोमधर कम है अगर आप प्रियास कर रहे हो ताकत लग रहा हो सब को सांथ दिन कोशिश चल रही एक दिन सब देखते हैं और उसकी सफल ताइका सूचक और घोतक होता हूं तो मैं मानता हूँ सफलता ही नंबर होते हैं जिस दिन सफल होंगे सो नंबर लेइए ईसने तो कोई करम एसे किये ही नी किये बनी रहें यहीा है। जिन्दगी के यही रीत है, हार के बाद ही जीत है। इसी धेवाके के साथ मध्यपधेश कॉंग्रेस के जामाज अध्यक्ष जीतु पटवारीं अपनी रफ्तार में लगातार इजाफा भी कर रहे हैं। कई बड़े दावे कर रहे हैं और तमाम नाराज लोगों को मनाने की एक खास प्लान और एक रणनीती के साथ अपने सियासिक कदम आगे बढ़ा रहे हैं खास बाचीत आपको कैसे लगी हमें जरूर बताईएगा और फिलहाल मुझे मेरे सयोग आरून यादव के साथ दीजी अजादत MP News के लिए डॉक्टर महिंद सेंग के रिपोर्ट